आज हम बनाने पैल बॉटर में तो इसका बनाना बहुत ही आसान है तो आज मैं इस तरह से बताऊंगी कि आप बिल्कुल आराम से इसको घर में तयार कर सकेंगे तो चलें इसको बनाना चार्ट करते हैं तो यहां पर देखें हमने कपड़े को इस तरह से डबल करके रखा है और यहां पर 1 इंच का हम निशन लगाएंगे तो यह खुलीवी साइड है यह फूली साइड हम अब डरक ही और इसको यहां पर पहले आदर इंच का निशान पूरे में लगा लेंगे तो इसमें किनारी चारी यह तो मैं सब जितनी किनारी इए zal ऊड़र sophomore इंचा एक अश रखेंगे तो से रखेंगे हम 11 विया के इंदर दो एंची लूजिंग देंगे आसन में और यहाँ यहां बें यहाँ क्यार है वी करेंगे कर यहां चाहिए आहिज़ को हुगहा नेकर को यह मॉन тебе बार में करवाला स्केल इसको यहां पर हम रखेंगे इस तरह से इस स्केल में निशान लगा लिए तो इस स्केल से बहुत अच्छा निशान आ जाता है और जादा हमें नापने की भी ज़रूत नहीं पड़ती है तो यहां हम गुटने का कोई साइज नहीं लेंगे जब इस स्केल से अब दुबारा से इसको इस तरह से प्लट के रखेंगे और उपर से इस तरह से निशान लगा लेंगे अब यह जो हमने मार्किं के लिए इसी पर हम यहां से कटिंग कर लेंगे तो यह हमारा फरंट साइड होगा इसका बैक साइड जो हम पहले प्रंट काटेंगे उसे बाद रखे काठेंगे तो यहां पर देखें हमने ज्यादा कोई मेंजमेंट निंग करी है और यहां पर इसी स्केल की मदद से दो से डेड़ इंच बढ़ा लेंगे यहांए ने निम्सें पूरा कि आलेंगे और यहां पर से टो इससो में पर्चे बढ़ा लेंगे जो बे कि राइन और यहां पर इस तरह से निशान लगा लेंगे चा अब यहां प east unknown नीचे तक में इसके अनदर देर बसकाए एक्सा मार्जन दोंगी तो यह बैक वाला जो है इसके अंदर इस तरह से हमें बढ़ाना होता है अब दुबारा से यह वाली शेप पट्टी जो है इसको यहां पर हमीं सहरा रखेंगे और बैक साइड पर इस तरह से निशान लगा लेंगे इनी निशानों पर हम यहां इस तरह से कटिंग कर लेंगे पर मोंडे का जो मार्जन है इसको हम यहां पर कट लगा लेंगे चोटी-चोटी से ताकि यह हमें मोंडतेवक आसानी हो इसमें तो यहां सबसे पहले हम स्टिचिंग के लिए सबसे पहले आसन की सिलाई लगाएंगे झाल झाल तो यहां देखे मैं नयासन की सिलाइएं लगा लिए अब यहां पे इसको इस तरह से खोल लेंगे हम और खोल के एक पे एक रखे साइड की सिलाइएं भी लगा लेंगे अ olduğunu ब मícios पे ऑक की भी लेंगे हम नयासन देखे से खोल लेंगे हम मैं वा लेंगे हमँगे हम लेंग जयासन की सिलाइएं अधार को अओशे रूब का वाओा लेंगे If You कि अब यहां नीचे से हमें कोड़ करना होगा यहां पर हम इसको इस तरह से जो हमने कट लगाए थे उनको कटों को आपस में लाएंगे और यहां एक तफ़ा आयरन कर लेंगे ताकि यह फोल्डिंग में कोई परिशान ही नहों बिल्किल फिनिशिंग के साथ फोल्ड हो जाए तो यह देखे मैंने इस तरह से आयरन कर लिया है इसको और अब मिल्किल असानी के साथ इसको फोल्ड कर लेंगे यहां देखे मैंने इसको नीचे से भी फोल्ड कर लिया है और अब यहां पर इसको डबल मिलाएंगे और एक इन जितना कपड़ा एक्स्रा लगते हुए इसको साइट की सिलाई लगा लेंगे हम नीचे से इसके अंदर एक हीश लगेंगे उपर लाते विए इसको कम करते जाएंगे तो जिस शेप में काटिंग हुई विए उसी शेप में हमें यहां पर इसलाई लेनी है कि यहां देखें मैंने साइट की सिलाइयां लगा के इसको बंद कर लिया है मैं सिधा करके दिखाती हूं तो यहां देखें इसका शेप बिल्कुल परफ्रेक्टा है और अब इसमें लास्टिक लगाएंगे हम तो लास्टिक यहां पे 10 इंच पैनल रिये डबल में यानि 20 इं और इसको पहले मैं होल बना लिया है तो यहां लास्टिक हम बिल्कुल उसी तरीके से लगाएंगे जो हम नार्वल टाउजर के अंदर लगाते हैं तो हमने यहां पे इसलाइड कपड़े पर रखनी है लास्टिक पर नहीं रखनी है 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 हमारा बैल बॉटम बन के तैयार है तो इसको बनाना आपने देखा कितना आसान है यहां पर हमने कोई मेजिमिन्ट जादा नहीं रखी लिए इसकी बस यहां हमने इसकेल की मदर से इसकी मेजिमिन्ट रखी है तो उससे ही हमारा परफेक्टन के तैयार हुआ है